दोस्तों इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Shopify के जो इम्पोर्टेंट सेटिंग्स हैं उसके बारे में। ओके, तो अब मैं यहाँ पे Shopify का जो सेटिंग्स होता है देख सकते हैं, सेटिंग का सेक्शन जो कि बॉटम में मिल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो यहाँ पे बॉटम में एक सेटिंग का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, जस्ट आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे दोस्तों कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को मैं यहाँ पे कवर कर लेता हूँ। ओके, तो अगर यहाँ पे आप स्टोर डिटेल पे आपको आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, जो आपने जब स्टोर क्रिएट कर रहा था Shopify का उस समय जो इन्फॉर्मेशन आपने डाला था वो सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, अगर उसमें किसी भी टाइप का कोई चेंजेस करना है तो यहाँ पे आकर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एडिट का आइकन दिया हुआ है। प्लान, अगर आप प्लान परचेस करना चाहते हैं तो उसका डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। तो करेंटली अभी देख सकते हैं ये फ्री ट्रायल वाला है, बट अगर आप अपडेट करना चाहते हैं प्लान लाइक कोई अगर लेना चाहते हैं, जो भी प्लान आपने लिया हुआ है उसका इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा। अदरवाइज़ चूज प्लान यहाँ पे कर सकते हैं। देन यहाँ पे बिलिंग इन्फॉर्मेशन, बिलिंग इन्फॉर्मेशन का डिटेल इस जगह पे मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे पेमेंट मेथड आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, बिलिंग करेंसी लाइक that, ये सारा इन्फॉर्मेशन, जीएसटी, ये सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देन दोस्तों आ जाता है यूज़र परमिशन। सपोज दैट आप इस स्टोर को स्टोर का एक्सेस अपने डेवलपर को देना चाहते हैं या फिर कोई दूसरा बंदा उसको मैनेज कर रहा है, तो उन सारे चीज़ों को कॉन्फ़िगर इस ऑप्शंस के ज़रिए आप कर सकते हैं। आप स्टाफ को ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। You can add up to two staff on this plan. Then यहाँ पे आ जाता है पेमेंट ऑप्शन। तो पेमेंट करेंटली देख सकते हैं ये पेपाल है जो कि इनएक्टिव है, एक्टिवेट कर दूंगा तो एक्टिवेट करने के बाद पेपाल के द्वारा जो है ए, आ, कोई भी बंदा चेकआउट कर सकता है। तो यहाँ पे उसका कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा, पेपाल का जो आईडी वगैरह होता है वो यहाँ पे दोस्तों प्रोवाइड करना पड़ेगा, यहाँ पे लॉगिन वगैरह करना पड़ेगा। तो अगर आप उससे क्या होगा दोस्तों कि पेपाल का एक बटन आ जाएगा जो कि एक होता है बाय नाउ ऑप्शन, ऐसे भी पेपाल का एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा, एक बटन आएगा, उस पर क्लिक करके वो पे कर सकता है। उसके बाद आता है दोस्तों चेकआउट। तो दोस्तों यहाँ पे ये है क्या कि कस्टमर चाहे तो अपना अकाउंट क्रिएट करके ऑर्डर कर सकता है या फिर विदाउट अकाउंट क्रिएट किए भी कर सकता है। तो don't use account, okay, directly वो परचेस कर दिया और आपके ऑर्डर मिल गया, आप वहाँ पे डिलीवर कर दिए, दैट्स इट. अदरवाइज़ आप चाहेंगे कि अकाउंट क्रिएट करे, मतलब अकाउंट पहले क्रिएट करेगा उसके बाद ही परचेस कर पाएगा आपके स्टोर से, तो उसके लिए ये वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
ओके, उसके बाद आता है दोस्तों अकाउंट्स आर ऑप्शनल, ऑप्शनल भी रख सकते हैं, उसके मन के ऊपर है। बट एक होता है कि उस पर कोई अकाउंट अकाउंट क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी बंदा आएगा कार्ट में प्रोडक्ट को ऐड करेगा, ऑर्डर करेगा, ओके, ऐड करके दैट्स इट, उसको चेकआउट करेगा। Now now contact customer contact method, यहाँ पे दोस्तों क्या होता है कि यूज़र आप जो जिसने ऑर्डर प्लेस किया है उससे आप कांटेक्ट कैसे करेंगे, ईमेल के ज़रिए, फ़ोन नंबर के ज़रिए, दोनों से दोनों से करना चाहते हैं तो फ़ोन और ईमेल कर सकते हैं, केवल ईमेल से करना चाहते हैं तो ईमेल कर सकते हैं। बट दोस्तों कभी-कभी होता क्या है कि यूज़र ने गलत ईमेल दे दिया तो कांटेक्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ओके, बट अगर मान लीजिए कि आपको चाहिए क्या, मतलब आपको क्या चाहिए, उसका एड्रेस चाहिए, उस एड्रेस पे डिलीवर करना है उसका प्रोडक्ट, दैट्स इट. आप उससे कांटेक्ट करना है, आपको कांटेक्ट में रहना रहना चाहते हैं, कुछ प्रमोशंस हो गए, कुछ प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन सेंड करना है, तो आप चाहते हैं फ़ोन नंबर और ईमेल से उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। Select how customer can choose to get shipping update, shipping update SMS और ईमेल से हो सकता है। Show a link to download shop app. Now दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स ये है कि चेकआउट पेज पे अगर कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं तो वो एडिशनल स्क्रिप्ट यहाँ पे लिख सकते हैं। उससे होगा ये कि जो भी यहाँ पे स्क्रिप्ट ऐड करेंगे, लाइक ट्रैकिंग स्क्रिप्ट हो सकता है कि कोई बंदा अगर ऑर्डर प्लेस कर रहा है तो चेकआउट पेज पे एक स्क्रिप्ट रन हो जाए, जिससे ये पता चलेगा कि इसने यहाँ तक आया था और कौन से प्रोडक्ट परचेस किया है, कितना परचेस किया है, तो उसका ट्रैकिंग रिकॉर्ड हो। ओके, तो कई सारे पिक्सल होते हैं, जैसे फेसबुक पिक्सल, गूगल टैग हो गया, Google tag manager, and then tick TikTok, Snapchat, there are various, बहुत सारे पिक्सल्स हैं। तो आप या कोई भी स्क्रिप्ट, कोई भी स्क्रिप्ट जो आप रन कराना चाहते हैं चेकआउट पेज पे या पेमेंट पेज पे, तो वहाँ पे वो एडिशनल स्क्रिप्ट यहाँ पे लिख सकते हैं। Okay, then manage checkout language, ये सारे कॉन्फ़िगरेशन इस चेकआउट के ऑप्शन में आपको मिल जाएगा। अगला है दोस्तों शिपिंग एंड डिलीवरी। तो दोस्तों यहाँ पे आप ये डिफाइन कर सकते हैं शिपिंग का रेट, ओके, कौन कौन सा रेट है शिपिंग का, उसका डिटेल यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो दोस्त देख सकते हैं डोमेस्टिक है, इंटरनेशनल भी है for rest of the rest of the world, तो स्टैंडर्ड फ्री शिपिंग है। और कोई रेट अगर ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। रेट नेम स्टैंडर्ड हो गया या फिर हाई प्रायोरिटी हो गया, उसके लिए अलग अलग शिपिंग चार्जेस होता है। तो वो यूज़र जो है, अब अब मान लीजिए कि एक शिपिंग है जो दस दिन में आता है, शिपिंग होता है, और एक पाँच दिन में होता है, तो पाँच दिन वाले का प्राइस ज़्यादा रहेगा, दस दिन वाले का फ्री भी हो सकता है।
तो वो सारे डिटेल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जो भी यहाँ पे ऐड करेंगे वो ऑप्शन यूज़र को नज़र आ जाएगा और वो वही शिपिंग सेलेक्ट करेगा। और अगर कोई इंडिया से बाहर का है, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर रहा है, तो उसके लिए दोस्तों अलग शिपिंग रेट आप निर्धारित कर सकते हैं। तो उसका कॉन्फ़िगरेशन इस पेज में होगा, शिपिंग एंड डिलीवरी के पेज में। देन आता है टैक्स। तो दोस्तों यहाँ पे टैक्सेस भी लगते हैं, जैसे टैक्स एंड ड्यूटीज़ में दोस्तों जैसे I G S T, S G S T ये सारे होते हैं। ओके, इंटरने इंटरनेशनल टैक्स लगता है, उसके बाद स्टेट लगता है, फिर सेंट्रल का लगता है। तो दोस्तों वो सारे डिटेल को यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। एक हो गया रेस्ट ऑफ वर्ल्ड और एक हो गया इंडिया के लिए। ओके, तो इंडिया पे ये वाले पे क्लिक कीजिएगा तो उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। मैं अभी दिखाता हूँ आपको। जैसे मैं इंडिया पे क्लिक किया तो यहाँ पे ऐड अंडमान निकोबार के लिए अलग टैक्स टैक्स है, आंध्र प्रदेश के लिए अलग, असम, बिहार, मतलब आईजीएसटी टैक्स हो गया, देख सकते हैं आईजीएसटी, एसजीएसटी, ओके, ये सारे टैक्स के टाइप्स हैं। तो दोस्तों कंट्री टैक्स नाइन परसेंट और अलग-अलग टाइप के टैक्स हैं जो कि जितने स्टेट हैं इंडिया में उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप जो टैक्स जीएसटी लगता है, आईजीएसटी, एसजीएसटी जो भी लगता है वो यहाँ पे निर्धारित कर सकते हैं। और रेस्ट ऑफ दिस वर्ल्ड के लिए भी आप कोई स्पेसिफिक टैक्स देना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। नाउ अदर ऑप्शंस भी है, लाइक अगर आप जो शिपिंग है, शिपिंग के ऊपर भी टैक्स लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो include shipping tax in the tax calculation, this is automatically calculated by Canada, European Union and United State. Now हम आ जाते हैं लोकेशन।